हाय गाइस, क्या हाल है आप सबका? आज को एक बहुत शानदार तड़कते भड़कते सी वीडियो के साथ में। मेरा नाम है आर्यन और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Mahindra XUV 700 के बारे में। तो गाइस आज की इस वीडियो में जो हम XUV 700 के वेरिएंट की बात करने वाले हैं वो है AX7। और मैं आपसे बता दूं गाइस, ये लग्जरी पैक जो आता है इसका सबसे top end model AX7L, उससे जो नीचे वाला मॉडल है यानी कि AX7, ये भी इसका Top Model ही है यानी कि Second Top Model. बस इसमें लग्जरी पैक से कुछ दो चार फीचर्स ही कम है। तो आज की इस वीडियो में कंप्लीट वॉक अराउंड आपको दिखाने वाला हूँ इस वाले वेरिएंट का। तो सबसे पहले फ्रंट लुक से बात कर लेते हैं। ऐसी कुछ आपको ग्रिल मिलती है, नया महिंद्रा का लोगो आपको देखने को मिल जाता है यहीं सेंटर में। इसमें आपको कोई भी 360 डिग्री कैमराज नहीं मिलते हैं, तो आपको फ्रंट में यहाँ पे कैमरा नहीं दिया गया है जैसे कि आप देख पा रहे हैं इस वाले वेरिएंट में। ऐसी कुछ आपको यहाँ पे फ्रंट लुक देखने को मिल जाती है इस काफ़ी अट्रैक्टिव सी। बात करें अगर यहाँ पे इसके हेडलाइट्स की, तो आपको एलईडी यहाँ पे हेडलाइट्स देखने को मिल जाती हैं। यहीं आपको इसमें एलईडी डीआरएल्स देखने को मिल जाते हैं। नीचे की तरफ बात करें तो यहाँ पे आपको एलईडी फॉग लैम्प्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। फ्रंट से काफ़ी अच्छी लग रही है ये कार। और गाइस मैं आपसे बता दूँ यहाँ पे ये जो वेरिएंट है AX7 और लग्जरी पैक के बीच में एक लाख सत्तर हज़ार रुपये का डिफरेंस आ जाता है एक शोरूम प्राइस में। और फीचर्स के मामले में सिर्फ दो और तीन फीचर्स का ही डिफरेंस है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। साइड प्रोफाइल आप देख लीजिए, इस समय ऐसी कुछ आपको मिलती है। बॉडी कलर्ड ORVMs मिल जाते हैं टर्न इंडिकेटर्स के साथ में आपको इसके अंदर। और जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें आपको 360 कैमरा व्यू नहीं दिया गया है, वो सिर्फ आपको लग्जरी पैक में ही देखने को मिलेगा। बात करें अगर यहाँ पे और फीचर्स की, तो सबसे पहले यहाँ पे टायर्स की बात कर लेते हैं साइड में। तो ऐसे कुछ आपको टायर देखने को मिल जाते हैं। अगर स्पेसिफिकेशन की बात करें तो two thirty five sixty R eighteen eighteen inch के आपको इसमें डायमंड कट अलॉय व्हील्स देखने को मिल जाते हैं। काफ़ी ज़्यादा अच्छे यहाँ पे ये लगते हैं। ऊपर की तरफ बात करें तो आपको इसमें सिल्वर कलर की रूफ रेल्स देखने को मिल जाती हैं और वहीं आपको इसमें स्काई रूफ भी देखने को मिल जाती है। ऐसी कुछ साइड प्रोफाइल देखने को मिलती है यहाँ पे इस कार की, काफ़ी अच्छी। यहाँ पे आपको स्मार्ट डोर हैंडल्स देखने को मिल जाते हैं जो XUV 700 ने इंट्रोड्यूस करें। ये काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे नई टेक्नोलॉजी आई है। बात करते हैं अगर यहाँ पे रियर साइड पे जाके क्या कुछ बैक प्रोफाइल में दिया गया है इस कार की, तो ऐसी कुछ आपको इसमें बैक प्रोफाइल देखने को मिल जाती है गाइस। कंप्लीट बैक प्रोफाइल आप एक बार देख लीजिए, काफ़ी ज़्यादा सुंदर यहाँ पे ये कार लगती है बैक से भी। बात करते हैं क्या कुछ फीचर दिए गए हैं, तो रूफ में आपको इसमें शार्क फिन एंटीना मिल जाता है। यहाँ पे हाई स्टॉप माउंट लैंप आपको देखने को मिल जाता है। रियर ग्लास में आपको डिफॉगर देखने को मिल जाता है। यहीं पे आपका रियर वाइपर और रियर वॉशर का ऑप्शन दिया गया है। महिंद्रा का लोगो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है नया, और यहीं पे आपको इसका रिवर्स पार्किंग कैमरा की प्लेसमेंट देखने को मिल जाती है। अगर बात करते हैं यहाँ पे तो आपको सिल्वर कलर की यहाँ पे स्किड प्लेट देखने को मिलती है। रियर बम्पर में दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं। XUV 700 और AX7 की बैजिंग आपको देखने को मिल जाती है।
ऐसी कुछ यहाँ पे दे रखी है साइड लुक और ड्राइवर साइड प्रोफाइल भी आप एक बार देख लीजिए, ऐसी कुछ आपको देखने को मिलती है। चलते हैं कार के इंटीरियर में और देखते हैं क्या कुछ फीचर्स दिए गए हैं। तो मैं एक बार यहाँ पे डोर को अनलॉक कर लेता हूँ। तो ऐसे कुछ आपको ड्राइवर साइड डोर देखने को मिलता है। डुअल टोन आपको ये डोर देखने को मिलता है यहाँ पर। बात करूँ यहाँ पे क्या कुछ फीचर्स दिए गए हैं तो यहाँ पे आपको मेमोरी सीट्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ से आपकी ड्राइवर साइड सीट आप एडजस्ट कर पाएंगे। डोर अनलॉक्स दिए गए हैं, चार पावर विंडोज़ के बटन दिए गए हैं और यहाँ पे लॉक अनलॉक का बटन दिया गया है। यहाँ से आप इसको ओ आर वी एम्स को एडजस्ट कर पाएंगे, यहाँ से आप इनको फोल्ड कर पाएंगे। ऐसा कुछ दिया गया है डोर। नीचे आपको बोतल होल्डर और कुछ पॉकेट स्पेस भी दिया गया है। बात करूँ अगर यहाँ पे इंटीरियर डैशबोर्ड की तो ऐसा कुछ आपको डैशबोर्ड लुक देखने को मिलता है XUV 700 का। बात करूँ यहाँ पे सीट्स की तो ऐसी कुछ आपको सीटिंग देखने को मिल जाती है। फ्रंट सीट्स में बात करें गाइस तो यहाँ पे आपको दोनों में ही एडजस्टेबल हेडरेस्ट देखने का ऑप्शन मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छी चीज़ हो जाती है। और मैं चलता हूँ कार के इंटीरियर में और देखते हैं इंटीरियर में क्या कुछ फीचर्स प्रोवाइड किए गए हैं। तो सबसे पहले आप देख लीजिए इसका यहाँ पे स्टीयरिंग व्हील। आपको यहाँ पे फ्लैट बॉटम ये स्टीयरिंग व्हील दिया जाता है। महिंद्रा का लोगो मिल जाता है सेंटर में। लेफ्ट साइड में आपको ऑडियो के कंट्रोल्स, कॉल कनेक्ट डिस्कनेक्ट जैसे फीचर्स, राइट साइड में आपको क्रूज़ कंट्रोल मिल जाता है और यहाँ से कुछ आप एम I D के ऑप्शंस को भी देख सकते हैं। अगर बात करें यहाँ पे इसकी एम I D की तो इसमें आपको 10.25 इंच की दो स्क्रीन्स देखने को मिलती है, एक इंफोटेनमेंट स्क्रीन और इसकी एक एम I D. यहाँ पे ए सी वेंट्स दिए गए हैं ऐसे कुछ, और नीचे आपको इसमें ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल देखने को मिल जाता है जो कि डुअल है। नीचे और भी कुछ ऑप्शंस वगैरह दिए गए हैं काफ़ी सारे। इस वेरिएंट के अंदर आपको वायरलेस चार्जिंग का ऑप्शन नहीं मिलेगा, वो सिर्फ आपको लग्जरी पैक में ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आपको सिक्स स्पीड में ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में ये गियर नॉब दिया जाता है। ऐसा कुछ यहाँ पे ये ऑप्शन दिया गया है, काफ़ी अच्छा देख सकते हैं आप। स्लाइडिंग आर्मरेस्ट भी आपको इस कार के अंदर ऑफर किया जाता है, जो काफ़ी अच्छी चीज़ हो जाती है। खोलते हैं इसके आर्मरेस्ट को और देखते हैं स्पेस कितना दिया गया है, तो काफ़ी ज़्यादा डिसेंट साइज़ का यहाँ पे स्पेस दिया गया है, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ हो जाती है। अब गाइस बात करते हैं इसकी सबसे पहले कीज़ की, तो यहाँ पे आपको दो रिमोट कीज़ देखने को मिल जाती हैं, लॉक अनलॉक का बटन देखने को मिल जाता है, यहाँ पे बूट का ऑप्शन भी मिल जाता है, फ्लिप की भी आपको इसमें दी गई है, लेकिन इसकी कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको इसके अंदर। बात करूँ अगर इस स्टीयरिंग व्हील की, तो इस कार के अंदर आपको सिर्फ टिल्ट स्टीयरिंग व्हील देखने को मिलता है, टेलीस्कोपिक आपको लग्जरी पैक में ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो लग्जरी पैक में आप देख सकते हैं क्या कुछ फीचर्स एक्स्ट्रा दिए गए हैं। बात करें यहाँ पे I R V M की, तो ये आपको मैनुअल I R V M देखने को मिलता है। बात करें अगर यहाँ पे सनवाइज़र्स की, तो इसमें आपको सिर्फ एक टिकट होल्डर का ऑप्शन देखने को मिलता है ड्राइवर साइड।
और अगर बात करें यहाँ पे पैसेंजर साइड, तो पैसेंजर साइड आपको इसमें टिकट होल्डर देखने को मिल जाता है और यहाँ पे वैनिटी मिरर भी देखने को मिल जाता है। लेकिन लग्जरी पैक के अंदर आपको इसमें एक लाइट का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है। इसमें आपको लाइट नहीं मिलती है AX7 model में। यहाँ पे आपको सनग्लास होल्डर देखने को मिल जाता है रूफ के अंदर सेंटर में। ऊपर की तरफ बात करें तो यहाँ पे आपको दो एलईडी लाइट भी देखने को मिल जाती हैं। यहाँ पे बात करें तो ऐसी कुछ आपको स्काई रूफ देखने को मिल जाती है इसकी इतनी बड़ी। इस सेगमेंट में सबसे बड़ी स्काई रूफ आपको इस Mahindra XUV 700 में ऑफ़र करी जाती है, जो कि काफ़ी पीछे तक काफ़ी लंबी है। बात करें और फीचर्स की तो यहाँ पे आपको ग्लव बॉक्स दिया गया है, यहाँ से आप इसको ओपन कर सकते हैं। काफ़ी बड़े साइज़ का यहाँ पे आपको इस कार में ग्लव बॉक्स देखने को मिल जाता है, जैसा कि आप देख सकते हैं। फोल्डेबल ग्रैब हैंडल मिलता है आपको पैसेंजर साइड, वहीं ड्राइवर साइड आपको नहीं मिलता है कोई भी ग्रैब हैंडल।
सो गाइज़ अभी जो ड्राइवर साइड सीट है ये मैंने अपने हाइट का अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लिया है। मेरी हाइट है फाइव फीट एलेवन इंच। और अब चलते हैं कार के सेकंड रो में और देखते हैं कि क्या कुछ स्पेस वगैरह वहाँ पे दिया गया है आपको, कैसा कुछ बैठने का कंफर्ट है, क्या कुछ leg space under thigh support दिया गया है। अगर बात करें यहाँ पे डोर की तो ऐसा कुछ डुअल टोन डोर मिल जाता है, पावर विंडो मिल जाती है, बॉटल होल्डर और कुछ पॉकेट स्पेस मिल जाता है पीछे के डोर में। ऐसी कुछ सीट्स आपको देखने को मिलती हैं। काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लुक आता है यहाँ पे इस कार के इंटीरियर में जब बैठते हैं आप। तो मैं बैठ जाता हूँ एक बार। और गाइज़ अब आप ये देखिएगा यहाँ पे इतना लेग रूम आपको देखने को मिलता है फाइव फीट इलेवन इंच की हाइट के बंदे को जब आप बैठते हैं। और अंडर थाई सपोर्ट की बात करूँ वो भी काफ़ी अच्छा आपको इस कार के अंदर देखने मिल जाता है। पीछे आपको रियर एसी वेंट देखने को मिल जाते हैं, एक टाइप सी लाइटनिंग केबल मिल जाता है और यहाँ पे आप अपना फ़ोन रख सकते हैं। नीचे अगर बम्प की बात करूँ तो बहुत ही नेग्लिजिबल सा यहाँ पे आपको एक बम्प देखने को मिल जाता है रियर में। बात करूँ यहाँ पे क्या कुछ फीचर्स दिए गए हैं पीछे तो फोल्डेबल ग्रैब हैंडल मिल जाता है एक लाइट के साथ में आपको, और साथ में एक हुक भी दिया गया है। दूसरी साइड बात करूँ तो दूसरी साइड भी फोल्डेबल ग्रैब हैंडल, लाइट और हुक दिया गया है कोट टांगने के लिए आपको। तो यहाँ पे बात करें कितने बंदे आराम से बैठ सकते हैं तो गाइज़ आप देख सकते हैं तीन बंदे बड़े ही आराम से इस कार के सेकंड रो पर बैठ सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा स्पेस दिया गया है। आर्मरेस्ट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है इस कार के अंदर। बात करूँ अगर फ्रंट डैशबोर्ड लुक की सेकंड रो में तो ऐसा कुछ फ्रंट डैशबोर्ड लुक देखने को मिलता है। ऊपर सनरूफ के साथ में काफ़ी प्रीमियम यहाँ पे ये कार लगती है इंटीरियर से। सो गाइज़ ये जो वॉक अराउंड रिव्यू मैं आपको दिखा रहा हूँ ये AX7 model का है, यानी कि इसकी जो एक्स शोरूम कीमत है वो twenty point one nine lakh rupees ex showroom Delhi की है। और गाइज़ मैं आपसे बता दूँ कि अगर आपको इसका जो थर्ड रो है उसका क्या कुछ स्पेस वगैरह मिलता है आपको वहाँ पे, तो मैं आपको वीडियो का लिंक दे रहा हूँ यहाँ पे आई बटन में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कि लग्जरी पैक में और इसमें सेम ही है, तो आप लग्जरी पैक की वीडियो भी देख सकते हैं उसके साथ में, और ये भी देख सकते हैं कि वहाँ कितना कुछ स्पेस दिया गया है थर्ड रो में। तो आज की वीडियो में यही था इसका वॉक अराउंड रिव्यू। तो कैसी लगी आपको ये कार comment सेक्शन में जरूर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को SUBSCRIBE जरूर करें। मैं मिलता हूँ आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।